हेलो दोस्तों, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो आज है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर 2022, 29 दिसंबर 2022 और आज ही आपके सामने जो है आज की बिगेस्ट अपडेट है जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, जो सीबीएसई ने सर्कुलर जो भेजा है। ओके, तो आप इस सर्कुलर को देख पा रहे हैं। अभी मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूँ। ये देखिए आपके पास ये सर्कुलर है। और दोस्तों आज हमारे पास जो डेट अनाउंस हो गए हैं, CBSE releasing the date sheet, जहाँ पे दोनों हमारी अनाउंस हो चुकी है। तो आइए देखते हैं, डिस्कस करते हैं आज के इस Date Sheet के मेन पॉइंट्स जो हैं, आइए उनको डिस्कस करते हैं। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट Date Sheet है हमारे लिए। तो मैं सभी सीबीएसई एस्पायरेंट्स का, स्टूडेंट्स का स्वागत करता हूं मेरे इस चैनल पर। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज्वाइन कीजिए। इसका नाम है lokesh sir unlimited study zone. चलिए दोस्तों, तो आगे बढ़ते हैं। <coughs> ओके, तो sufficient gap has been between the two subject generally offered by student in both the classes. यहाँ पे कह रहे हैं कि सफिशिएंट गैप दिया गया। चलिए वो तो हम आगे देखते तो पता चल जाएगा कितने गैप दिए गए हैं। Okay, competitive exam JEE mains have been made, have been taken care of while preparing for the student of class twelfth. Date sheet को बनाते समय इस बात का ध्यान दिया गया है कि <clears throat> जेई के स्टूडेंट्स की ज़रूरतें क्या क्या हैं। Okay, the time of start of examination will be at ten thirty. तो एक इंपॉर्टेंट बात है कि आपको जो है दस बज के तीस मिनट पे इस एग्ज़ाम स्टार्ट होना है। तीन घंटे का एग्ज़ाम होता है, ten thirty to eleven, twelve and one thirty. तो साढ़े दस बजे से लेकर के आपको एक, एक तीस तक ये एग्ज़ाम चलेगा। तो मतलब एटलीस्ट आपको सेंटर पे नौ तीस पर तो पहुंचना ही होगा। स्कूल वाले आपको इंसिस्ट करेंगे कि नौ बजे, but I think nine thirty is enough because आपको पंद्रह मिनट पहले कॉपी दी जाती है। मतलब रिपोर्टिंग टाइम आपकी होगी दस बजे। आप अगर क्लासरूम में जो रिपोर्ट करेंगे एग्जाम सेंटर पे दस बजे आप रिपोर्ट कर जाएंगे, और दस बजे रिपोर्ट करने के लिए आपको स्कूल पे नौ बज के तीस मिनट पे ज़रूर पहुंचना पड़ेगा। ओके, तो सफिशिएंट गैप दिए गए हैं, कॉम्पिटेटिव एग्जाम को ध्यान में रखा गया। These date sheets have been prepared by avoiding nearly forty thousand student combination of to ensure all that no subjects examination fall on the same date. ठीक है भाई साहब, मतलब बाकी सारे ये ध्यान के रख के बनाए गए हैं कि कोई और एग्जाम ना पड़ रहा हो। Date sheet is use much in advance so that students can prepare. बहुत जल्दी से Date Sheet आ गई है, सही बात है, क्योंकि बच्चे अच्छे से प्रिपेयर कर सकें। ओके, एंड गुड लक बोल दिया यहाँ पर सीबीएसई ने, थैंक यू बोलते हैं। चलिए आइए देखते हैं कि क्या है इस Date Sheet के बारे में। 2023 एग्जामिनेशन Date Sheet है, यहाँ पर किसकी है अपने पास में। सो <clears throat> सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन, मतलब ये जो है ये ट्वेल्थ क्लासेस के स्टूडेंट के लिए, सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन के लिए। तो देखिए यहाँ पर फिफ्टींथ फरवरी जो पहला है, तो ये तो लैंग्वेज हो रहे हैं, पेंटिंग, राय, गुरुंग, ये क्या है भाई, ये सब अपने काम के नहीं है। सो लीव दीज ऑल, अपन अपने आगे की तरफ चलते हैं। देखिए सिक्सटीन फरवरी को जो है ये काफ़ी सारे ये पेपर्स हो रहे हैं, बट I फील ये भी कुछ खास ही स्टूडेंट करते हैं। मैं मध्य प्रदेश की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पर ये स्टूडेंट्स कम हैं Class 12th के लिए। ओके, तो Class 12th में ये भी कुछ अपने कुछ खास काम का नहीं है। देन इसके बाद सेवनटीन्थ ऑफ फेब्रवरी, ये देखिए म्यूज़िक का पेपर है, तो सेवनटीन्थ फेब्रवरी भी कुछ काम का नहीं। Then twentieth of February, twentieth February देखिए अरेबियन, तिब्बतन, फ्रेंच लैंग्वेजेस, यहाँ पे लैंग्वेजेस के पेपर हो रहे हैं। देन इसके बाद German, Russian, okay, Persian, Nepali, ये भी सारे के सारे क्या हैं, ये भी पूरी की पूरी जो है ये लैंग्वेजेस हैं। ओके चलिए, तो ये भी लैंग्वेज हो गई है। देन इसके बाद देखिए मराठी, उर्दू, बंगाली, ये भी कुछ अब यहाँ पे याद है, ये पहला लैंग्वेज है, ये देखिए पहला पेपर है, मतलब ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फेब्रवरी को जो है आपको पहला पेपर टकरा रहा है, वो है इंग्लिश का। ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फेब्रवरी को पहला पेपर आपका इंग्लिश का है। देन उसके बाद एक मार्च को आपका पेपर है सिंधी, मलयालम, ये रीजनल लैंग्वेजेस हैं। देन तो पहला पेपर आपको किसका हो गया है, इंग्लिश का, लैंग्वेज एंड लिटरेचर को ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फेब्रवरी। देन इसके बाद सेकेंड ऑफ मार्च को रीजनल लैंग्वेज एक बार फिर से हैं। एंड देन इसमें हिंदी देखिए, कहीं पे हिंदी तो नहीं है भाई, ओके हिंदी किसी का यहाँ पे अभी नहीं है, ओके ये भी नहीं है। देन फोर्थ ऑफ मार्च को आपका किसका पेपर है, फोर्थ ऑफ मार्च को आपका है साइंस का पेपर। तो पहला पेपर आपको है ट्वेंटी एट को फरवरी को है, ओके पहला पेपर आपका twenty eight, twenty seven February को है, ये sorry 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 twenty seven February को आपको पहला पेपर है। देन इसके बाद आपको जो अगला पेपर आ रहा है वो कब है, वो आपका अगला पेपर है फोर मार्च को है, okay four zero three, fourth March. Then उसके बाद होम साइंस मल्टी स्किल्स किसी का नहीं है, एलिमेंट ऑफ बिजनेस नहीं है, संस्कृत जिन लोगों ने लिया उनको मिलेगा। देन उसके बाद देखिए ये extra subject computer application information technology काफ़ी बच्चे लेते हैं, तो थर्टीन मार्च को, मतलब भाई साहब बहुत ज़बरदस्त गैप मिल गया है, थर्टीन ज़ीरो थ्री, ओके। देन उसके बाद सोशल साइंस, लो भाई चिंता हल हो गई, बड़ा मर मर के पढ़ते हैं बच्चे social science. Fifteenth of March को सोशल साइंस है, तो ये भी बड़ी प्रॉब्लम अपनी सॉल्व हो गई है, ओके। देन उसके बाद क्या है, उसके बाद है हमारे पास फिफ्टींथ ऑफ मार्च हो गया है। देन उसके बाद सेवनटीन्थ ऑफ मार्च को हिंदी है, ओके तो थोड़ा सा गैप यहाँ पर कम मिला है, बट हिंदी कोई चिंता की बात नहीं है, सेवनटीन्थ ऑफ मार्च है। एंड देन उसके बाद सोशल साइंस भी हो गया, हिंदी कोर्स है, कोर्स भी दोनों सेवनटीन्थ ऑफ मार्च को हैं। And then twenty one mathematics standard and mathematics basic, सबसे बड़ी बात मैथ्स का पेपर सबसे लास्ट में है, बड़ी रिलीफ की बात है, ओके मैथ्स का पेपर सबसे लास्ट में है, उसके पहले हिंदी है, उसके पहले फिफ्टींथ ऑफ मार्च को क्या है भाई साहब, फिफ्टींथ ऑफ मार्च को है SST, okay fifteenth of March को है एसएसटी। तो चलिए ये थी आपकी Date Sheet किसकी है, ये, ये Date Sheet जो थी ये है Class 10th की है, मैंने Class 12th बोल दिया था शायद, ओके तो ये Class 10th की है क्योंकि इसमें एसएसटी वगैरह है, तो ये Class 10th की Date Sheet है। अब आइए देखते हैं Class 12th की Date Sheet क्या है भाई। ये Class 10th की Date Sheet तो हो गई, ओके। देन इसके बाद देखिए senior secondary, okay 10th class को ये लोग सीनियर सेकेंडरी 12th क्लास को बोल दिया और सेकेंडरी बोल दिया 10th को। तो एंटरप्रेन्योरशिप किसी के काम का नहीं है, engineering graphics technology short hand ये भी किसी के काम का कुछ खास नहीं है।
देन इसके बाद कथक ओडिसी आप लोग देख लीजिए जो बच्चे कर रहे हैं, बट हमारे रीजन में नहीं है। यस, पहला पेपर है ट्वेंटी फरवरी को हिंदी इलेक्टिव का। देन उसके बाद ट्वेंटी ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी को ये पेपर है। देन ट्वेंटी सेकेंड फरवरी को अर्ली चाइल्डहुड केयर एजुकेशन या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, हिंदुस्तानी म्यूज़िक, ये सॉरी दो पेपर्स हैं ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी टू को। तो पहला हमारा काम का पेपर कब पड़ रहा है जी? पहला हमारा काम का पेपर जो है वो है यस ट्वेंटी फरवरी को। ओके, सो ट्वेंटी फरवरी को पहला पेपर है हिंदी का। देन उसके बाद में दूसरा पेपर जो है ये भी रीजनल पेपर्स मतलब ऐसे हैं। फिर इसके बाद है ट्वेंटी के बाद ट्वेंटी फोर को इंग्लिश पढ़ रही है, दोनों इंग्लिश हैं, ट्वेंटी के बाद ट्वेंटी फोर। देन इसके बाद ट्वेंटी फाइव काम का नहीं है, ट्वेंटी सेवन अपने काम का नहीं है कुछ, ट्वेंटी एट, ओके ट्वेंटी एट, चार दिन के बाद ट्वेंटी एट को केमिस्ट्री है। फरवरी में तीन पेपर हो गए और एक मार्च को तो चलो कुछ भी नहीं है, एक मार्च भी गया। ओके, केमिस्ट्री ट्वेंटी एट को है, उसके बाद एक मार्च भी गया। उसके बाद सेकेंड मार्च को ज्योग्राफी है, देन योगा, फोर्थ मार्च को हिंदुस्तानी म्यूजिक वोकल, सिक्स्थ ऑफ मार्च को फिजिक्स, सबसे डरावना पेपर फिजिक्स। तो भाई साहब फिजिक्स के लिए कितने दिन का गैप मिल रहा हम लोगों को? फिजिक्स के लिए हम लोग को सिक्स मार्च है। ओके, सिक्स मार्च को पेपर फिजिक्स का दिया ना, हम्म, मतलब काफ़ी दिन का गैप मिल गया, तो बहुत अच्छी बात है। आठ छः दिन तो ये हो गए, दो दिन तो ये हो गए भाई साहब, तो मतलब बहुत तैयारी करने के लिए आपके पास टाइम है सिक्स ऑफ मार्च को। ओके, एंड लीगल स्टडीज़। फिर इसके बाद दस मार्च को देखिए रीजनल लैंग्वेजेस के पेपर है दस मार्च को। फिर ग्यारह मार्च को मैथमेटिक्स, तो छः के बाद सीधे ग्यारह पे आ जाइए। ओके, तो छः तारीख के बाद सीधे किस पे आ जाइए, ग्यारह को, मतलब चार दिन का गैप मिला है। इस बार मैथ में गैप कम है। ओके, तो ये चार दिन का गैप मिल गया। मैथ आ गए हम लोग, कितने तारीख को है मैथ भाई साहब? मैथ है हम लोग का <clears throat> ऊपर निकल गया, यस सॉरी इलेवन मार्च को मैथ है। ओके, देन थर्टीन मार्च को एक दिन का गैप देके फिजिकल एजुकेशन, फिर फैशन स्टडीज़, देन सिक्सटीन मार्च तीन दिन का गैप दे करके बायोलॉजी, फिर इकोनॉमिक्स है, painting, graphics, political science, national cadet NCC, tourism, information technology, IP and computer science twenty third March को है। तो इसमें से आप लोग देख लीजिए आपके काम के बिजनेस स्टडीज़ जो है, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन ट्वेंटी फाइव मार्च को है, अकाउंटेंसी, सोशोलॉजी। तो कुल मिलाकर के और फोर्थ ऑफ अप्रैल उर्दू, ये तो खैर कोई सब्जेक्ट इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, मैं कम ही लोग लेते हैं इनको। एंड साइकोलॉजी फाइनली, मतलब पाँच अप्रैल सीबीएसई एकदम फायर मूड में भाई साहब, मतलब पहला पेपर पंद्रह और आखिरी पेपर पाँच, मतलब बहुत सही यार। पंद्रह फरवरी से लेकर के पाँच मार्च के बीच में पूरा बस्ता बंद कर दिया है सीबीएसई ने, तो कुछ ज़ोरदार होने वाला है यहाँ पे। तो ये रही <clears throat> आज की एक अच्छी सी वीडियो। और दोस्तों मेरे मेन इस वीडियो बनाने का पर्पज़ है कि जो लोग कुछ हेल्प चाहते हैं math physics या अदर सब्जेक्ट्स में, आप लोग अपने डाउट मेरे कमेंट बॉक्स में लिख लिख सकते हैं। आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और बताइए कि आपको और क्या-क्या चीज़ें इसमें ऐड करनी है, किस फील्ड से रिलेटेड आप जानकारी चाहते हैं। सो मैं उसको एक्सप्लोर करके आपके सामने आता रहूँगा। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।